अगर गरीब गरीबी से बहार निकल चुका है आ रहा है और गर में एक बिमारी आ जाएं तो फिर बेचार पांच साल साथ पीछे चला जाता है फिर गरीबी के चकर में परद जाता है मैं मेरे गरीब को बापेश फिर से गरीबी में लोटने नहीं देना चाहता और इसलिए मैंने ताई किया कि बिमारी का खर्चा उसका बेटा उठाएगा मोधी उठाएगा आईश्मान भारत योजना के तहट पांच लाख रुप्ये के मुक्तिलाज की सुविदाम ने दी है पांच लाख रुप्ये तक एक नया पैसा नहीं देना पड़ेगा बाईजों हैं यहां का मेरा कोई भाइब हैं शिछफ सप्षठिस्गड़ बे नहीं अगर किसी काम से वो दिली गया है को लंगता गया है उडी सांग जिके के दर्शन करने किया है औ आउध्या में प्रभू राम जी के दर्शन बेरे हैं और और मोदी उसकी चिंता करेगा। लेकिन मेरे साथियों गरीब के इलाज को लेकर कॉंग्रेस की सच्चाई भी आपके सामने रखना चाहता हूं। हमने गरीबों को सस्ती दवाई मिले। इसके लिए हिंदुस्तान के कौने कौने में जन आउसदी केंद्र खोलाए। इस जन उसदी केंद्रमें हैं, जो दवाई सौ रूपय में मिलती हैं, वो दस रूपय में मिल जाती हैं। इतना गरीब और मध्यम्बर की मदद की लेकिन ये 36 गड़ में ऐसी सरकार है ऐसी जनवीरोधी सरकार है ऐसी ब्रश्ट सरकार है कि उसने 36 गड़ में जन आउसदी केंद्रों को ही ताने लगा दिये सौ से जादा ऐसे जनोसदी केंद्र यहां के कॉंग्रेस ने बंद करवा दिये गरीबों से इतनी नफट करती है कॉंग्रेस मेरे परिवार जनों मोदी जो यह गारंटी दे रहा है जो गारंटी पूरी कर रहा है उसके सबसे बड़े लाभारती हमारे दलीत, हमारे OBC, हमारे आदिवासी, हमारे महनत कसमद्धूर, हमारे समाज के वंचित लोग है OBCIO को कॉंग्रेस दें, समयधानिक दरजान नहीं दिया ये काम आपके बेटे ने जैसे आपने दिल्ली बिठाया ना उस काम को भी कर दिया मेडिकल कॉलोजयों में जो कोटा मिलता है, उसमें भी कॉंग्रेस ने OBC आरक्षन नहीं दिया ये काम भी भाजपाने ही किया संसद और विधान सभाओं में दलीत और OBC वर्क को सबचैदिक भागिदारी भाजपाने दिये केंद्रियम मंत्री मंदल में सब से अधिक OBC मंत्री भाजपा सरकार में है और कॉंग्रेस क्या कर रही है कॉंग्रेस एक OBC प्रधान मंत्री कि एक OBC प्रधान मंत्री को भी सुबे साम पानी पी पी करके गाली देती रहती है कि चलो भई आपको पेट में दर्द होता है कि OBC कैसे प्रधान मंत्री बन गया हम मोधी को गालिया दे रहे हैं चलो मोधी गरीब का मेटा है आपको तो हक है गालिया देने का आपके मन में मोधी के लिए नफ्रत है उसकी जाती के लिए नफ्रत है गालिया देते जा रहे हैं के लेकिन Congress को लेकिन मोधी को जित्नी भी गालिया देजिए , परमात्मा और मिद्य देश की माताय बैद से मोधी की रक्षा करेखी। लेकिन OBC को गाली देना किजिए हर OBC को यह बताना चाहिए Congress कूरे OBC समायत को क्यों गालिया दे रही है मोदी अगर OBC है तो इसमें पूरी OBC जाती का क्या गलती है भई आफिर क्यों कॉंग्रेस 36 गड़के साहू समाज को गालिया दे रही है क्यों कॉंग्रेस पूरे साहू समाज को इस चोर बता रही है कॉंग्रेस के गनेता मैं नाम नहीं लेना चाहता मोधी को गालिया देने के साथ ही पूरे OBC समाज को गालिया देते फिरते और मोधी पूरे समाज को चोर के दिया कॉटने सजा ठोक दी और सुप्रिम कॉटने भी सजा माप नहीं की जेल जाने की मैं थोड़ा मोका थोड़ा लंबा कर दिया है बस मैं जानता हूँ 34 गड़ का OBC समाच पूरे देश का OBC समाच ऐसी कॉंग्रेस को कभी माफ नहीं करेगा